रोजाना ग्यान वर्दक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नमस्कार दोस्तों जै मातादी स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों जोति शास्त्र में भगवान हनुमान जी को संकट मूचक कहा जाता है जिहां दोस्तों भगवान हनुमान जी अपने भक्तों के सभी कष्ट दुख और संकड बहुत जल्दी हरने वाले देव माने जाती है जो भी भक्त भगवान हनुमान जी की सचे मन से पूजा राधना करता है भगवान हनुमान जी उसकी सभी मुराद बहुत ही जल्द पूरी कर देती है भगवान हनुमान जी को प्रसंद करने के लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना आपको सिर्फ और सिर्फ मंगलवार के दिन हनुमान 40 का पाट करना है और शाम के वक्त भगवान हनुमान जी के आगे गी का दीपक चला लेना है दोस्तों यदि आप सिर्फ इतना कर लेती हैं तो भगवान हनुमान जी की असीम कृपा आप पर निरंतर बनी रहती है ऐसे में दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको उन भागिशाली राश्यों के बारे में बताने वाली हैं जिन पर अब हो चुकी है भगवान हनुमान जी की विशी इश्क्रिपा जी हैं दोस्तों आपकी जनकरी क्लिए बता दें कि आज राद बारा बजे के बाद गरह गोचर और नक्षत्रों की ऐसी सिती में कुछ ऐसे बड़े बदलाव होने जा रही है जो की कुछ विशेश राशी वालों के लिए बहुती ज्यादा शुब और फलदाई रहने वाली है दरसल दोस्तों आज रात मंगल देव अपना राशी परिवर्तन कर रही है मंगल देव का राशी परिवर्तन आज रात बारा बजे होने जा रहा है और दोस्तों जैसे ही मंगल देव अपना राशी परिवर्तन करेंगे वैसे ही भगवान हनुमान जी की शुब दृष्टी कुछ विशेच राशी वालों पर पढ़ जाएगी जिससे की अब इन राशी वालों का भाग युदय होना तो तैय है दोस्तों यदि आप भी जानना चाहते हैं कि आपकी राशी इसमें है या नहीं तो इस वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें साथी साथ वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्ची मन से जै हनुमान जै सियराम जरूर लिख देए भागवान हनुमान जी की असीन क्रिपा आप पर बन जाएगी तो चलिए शुरू करती हैं दोस्तों आपको हम बताना चाहेंगे कि इन राशी वाले लोगों के यूपर अब भागवान बजरंग बली की विशेश क्रिपा द्रिष्टी सबसे अधिक बने रहेगी बजरंग बली का नाम लेकर ये राशी वाले जो भी कारे करेंगे उस कारे में आपको सफल होने से अब कोई भी नहीं रोक सकता आपको अपने घर में सबसे ज्यादा अपने बड़े भाई का सपोर्ट मिलेगा जिससे कि आप समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में भी काम्याब रहेंगे दोस्तों की साथ आपको अच्छानक यात्रा इस दोरान करनी पड़ सकती है यात्रा करना आपके लिए इस दोरान लाब दायक रहेगा हलाकि अपने स्वास्त का आप इस दोरान विशेश रूप से खयाल में रखिए यात्रा करते समय वाहन आप साथधानी पूर रख चलाए दोस्तों इस दोरान आपको केवल एक साथधानी का क्याल रखना है कि आपको किसी के साथ भी विवाद में नहीं पड़ना जी हाँ दोस्तों अपनी वाणी पर आपको इस दोरान सयम रखना है और छोड़ी बातों को आपको नजरन्दास करना है और उसकी पीछे आपको और किसी के साथ आपको लड़ाई जगड़ा नहीं करना क्योंकि यदि या पैसा करेंगे तो आपको किसी बड़ी मुसीबत का सामना भी करना पड़ सकता है दोस्तों बता दें कि इन राशी वालों की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं उनमें से पहली तीन राशिया है मेश राशी विश्व राशी और तुला राशी बताना चाहेंगे कि इन राशी वालों के घर में यब सुक समरिद्धी और धन का अगमन होगा आपके लिए आने वाला स सफलता के मार्ग हासिल होंगे, वहवाहे के जीवन आपका सुखद रहेगा, नौकरी पेशा वाले लोगों के वेतन में बड़ोतरी और उन्नती की खबर मिलने की संभावना बन रही है, आर्थिक वर्ग के लोगों को इस दोरान सफलता मिल सकती है, सभी धन संबंदित समस्या आपकी जोरान बजरंग बले की कृपा से अचानक से खतम हो जाएंगे, लाब दायक परड़ाम की आपको प्राप्ती होने वाली है, आपको अपना सच्छा प्यार मिलने की पूरी-पूरी संभावना है, जीवन साथी से आपका जोरान प्रेम बढ़ेगा, परिवार में पार वन नौकरी पेशा के सफलता प्राप्त होने वाली है, आपके लिए आने वाला समय बेहदी ज्यादा शुब रहने वाला है, आपके जीवन में चल रही बुरी परसितिया बदूर होंगी, जो लोग प्रेम प्रसंग में हैं, उनको प्रेम संबंदित मामलों में सफलता मिल सकती है, दोस्तों इस दुरान आपको सफलता के मार्ग हासल होंगी, वैवाहिक जीवन आपका सुख़द रहेगा, सभी धन संबंदित समस्याएं आपके अचानक से खतम हो जाएंगी, लाब दायक परेडाम की आपको प्राप्तियब होने वाली है, आपको अपना प्यार मिलने की पूरी-पूरी संभावना है, दोस्तों अंतिम तीन राशियां है, धनो राशी, मकर राशी और कुम्ब राशी, बताना चाहेंगे कि आप लोगों के लिए आने वाला समय बेहती ज्यादा शुब और फलदाई रहने वाला है, भगवान बजरंग बली की करि करिपा से आपका आने वाला समय बहुत ही शुब है, इन राशी के लोगों के व्यापार में अत्यदिक तेजी से वृद्धी होगी, जीवन साथी के कार्य में आपको उन्नती मिलेगी, भगवान हनुमान जिरी करिपा से आपको अचानक कोई बड़ी खुश खबरी मिलेगी आपके डूबी हुई रकम वापस आपको प्राप्त हो सकती है, व्यापारियों को व्यापार में अच्छा फाइदा प्राप्त होगा, आप लोगों को कोई बड़ा धनलाब भी हो सकता है, आपको अपना सच्चा प्यार मिलने की अब पूरी-पूरी संभावना नजर आ रह कर दी